आज हम आप लोगों को उत्तल लेंस और अवतल लेंस में अंतर बताएंगे, अर्थात differences between convex lens and concave lens. तो चलिए शुरू करते हैं। पहला अंतर है, उत्तल लेंस बीच में से मोटा और किनारों पर पतला होता है। जो उत्तल लेंस होता है वो बीच में मोटा होता है और किनारों पर पतला होता है, जबकि जो अवतल लेंस होता है यह बीच में पतला होता है और किनारों पर, यानी बिल्कुल उल्टा होता है। अवतल लेंस क्या बीच में पतला और किनारों पर मोटा होता है, जबकि उत्तल लेंस क्या है कि बीच में मोटा और किनारों पर पतला होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। उत्तल लेंस जो है ये बीच में मोटा है और किनारों पर पतला है, जबकि अवतल लेंस क्या है, बीच में पतला है और किनारों पर मोटा है। अगला अंतर है, उत्तल लेंस से अक्षर बड़े आकार के दिखाई देते हैं, जबकि अवतल लेंस से अक्षर छोटे आकार के दिखाई देते हैं। तो जैसे किसी किताब पर हम लेंस को लेकर जाएं और अक्षरों को देखें, अक्षर लेंस से बड़े दिखाई देते हैं तो क्या होगा, उत्तल लेंस है। लेंस से देखने पर अगर अक्षर बड़े दिखाई दें तो क्या है, उत्तल लेंस है। लेकिन अगर लेंस से देखने पर अक्षर छोटे आकार के दिखाई देते हैं तो वो क्या होगा, अवतल लेंस होगा या concave lens होगा। आते हैं अगले अंतर पर। अगला अंतर है, उत्तल लेंस प्रकाश की किरणों को एक बिंदु पर केंद्रित करता है, इसीलिए इसे अभिसारी कहा जाता है। जो उत्तल लेंस होता है ये प्रकाश किरणों को एक बिंदु पर केंद्रित करता है, इसलिए इसे क्या कहते हैं, अभिसारी कहते हैं। अर्थात कहने का मतलब ये हुआ कि प्रकाशीय किरण पुंज को एकत्रित करता है। जो उत्तल लेंस होता है ये प्रकाशीय किरण पुंज को एकत्रित करता है, इसलिए इसे अभिसारी लेंस भी कहा जाता है। जबकि अवतल लेंस प्रकाश किरण पुंज को फैला देता है, इसीलिए इसे अपसारी कहा जाता है। अपसारी क्योंकि प्रकाश किरण पुंज को फैलाया इसने, अपसार किया, प्रसार किया, इसलिए अपसारी हो गया। तो अवतल लेंस क्या होगा कि प्रकाश किरण पुंज को फैलाता है, इसलिए अपसारी कहा जाएगा इसे। अगला अंतर है, उत्तल लेंस से वस्तु का प्रतिबिंब वास्तविक तथा उल्टा बनता है। जो convex lens होता है इससे किसी वस्तु का जो प्रतिबिंब बनता है वो वास्तविक बनता है और उल्टा बनता है, जबकि अवतल लेंस से किसी वस्तु का प्रतिबिंब आभासी तथा सीधा बनता है। यानी concave lens से कोई भी वस्तु हो उसका प्रतिबिंब आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब वास्तविक है और उल्टा है, जबकि अवतल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब आभासी है तथा सीधा बना हुआ है। दोनों लेंसों से कैसे प्रतिबिंब बनता है आपको पता चल गया होगा। आते हैं अगले अंतर पर। अगला अंतर है, लेंस को बाईं ओर हिलाओ तो प्रतिबिंब दाईं ओर गति करता है। अगर लेंस को बाईं ओर हिलाने से प्रतिबिंब दाईं ओर गति करता है तो उत्तल लेंस है या convex lens है। लेकिन यदि लेंस को बाईं ओर हिलाओ तो प्रतिबिंब भी बाईं ओर हटे, इसका मतलब अवतल लेंस है। तो अंतर ये वाला कौन सा हुआ? लेंस को बाईं ओर हिलाने पर प्रतिबिंब दाईं ओर गति करता है, चलता है, तो उत्तल लेंस। और अवतल लेंस क्या होगा? लेंस को बाईं ओर हिलाओ तो प्रतिबिंब बाईं ओर ही हटे, तो अवतल लेंस या concave lens होगा। आते हैं अगले अंतर पर। अगला है, इसकी फोकस दूरी धनात्मक होती है, यानी उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी होती है वो धनात्मक होती है। concave lens की फोकस दूरी क्या है? धनात्मक होती है, जबकि अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। अगला अंतर है, उत्तल लेंस का प्रयोग सूक्ष्मदर्शी, दूरदर्शी, फोटो कैमरा और डॉक्टर कान व आंख की बीमारी को देखने के लिए करते हैं। यानी सूक्ष्मदर्शी, दूरदर्शी और फोटो कैमरा में उत्तल लेंस का प्रयोग होता है और साथ ही साथ डॉक्टर कान व आंख की बीमारी को देखने के लिए इसी लेंस का प्रयोग करते हैं, यानी उत्तल लेंस या convex lens का प्रयोग करते हैं। जबकि अवतल लेंस दूरदर्शी में प्रयोग होता है और गैलीलियो की जो दूरदर्शी थी उसमें प्रयोग होता है। यदि आप लोग गैलीलियो की दूरदर्शी के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो दूरदर्शी पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो अवतल लेंस दूरदर्शी में प्रयोग होता है। अगला अंतर है, उत्तल लेंस का उपयोग दूर दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किया जाता है, यानी उत्तल लेंस का प्रयोग दूर दृष्टि दोष का निवारण करने के लिए करते हैं। तो दूर दृष्टि दोष का निवारण उत्तल लेंस से होता है, जबकि अवतल लेंस का प्रयोग निकट दृष्टि दोष के निवारण में किया जाता है, यानी निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। यदि आप लोग दूर दृष्टि दोष क्या है, निकट दृष्टि दोष क्या है, इसके बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, आप चैनल पे जाकर के देख सकते हैं।